हेलो दोस्तों, मैं हूं विक्रम सिंह यादव। आप देख रहे हैं Mahesh यादव यूट्यूब चैनल। इस चैनल पर airforce नेवी से संबंधित सभी ताज़ा खबरें दी जाती हैं। प्लीज़ इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि सर आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। जैसा कि पहले हमने देखा था कि राजस्थान, हरियाणा आदि में, गुजरात आदि में airforce की रैली भर्ती हो गई थी, लेकिन झारखंड, दिल्ली, उत्तर प्रदेश इनमें नहीं होती। तो airforce ने आपको फिर एक बार चौंका दिया है और रैली भर्ती रैली भर्ती की घोषणा कर दी है। दिल्ली, झारखंड, उत्तर प्रदेश इन सब के लिए रैली भर्ती का अनाउंसमेंट किया गया है। इसके लिए अट्ठाईस तारीख को निर्धारित किया गया है। सभी बच्चे इसके लिए अप्लाई करेंगे। इसके लिए पचास परसेंट मिनिमम परसेंटेज निर्धारित की गई है। इसलिए सभी प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा जाकर इसको अप्लाई करें ताकि कट ऑफ तो बाद में डिसाइड होगी, कट ऑफ क्या रहेगी, कैसे रहेगी, लेकिन कितनी रहेगी, कितनी परसेंटेज पे कॉल लेटर आएगा, लेकिन अप्लाई सबको करना है बच्चों, अप्लाई हर व्यक्ति को करना है, चाहे साठ हो, पैंसठ हो, सत्तर हो। चलो बच्चों, हम airforce के रिजल्ट का रिजल्ट काफ़ी लेट हो रहा है। रिजल्ट बाकी पिछली भर्तियों में हमने देखा था दस या पंद्रह दिन में airforce का रिजल्ट आता है, लेकिन अब की बार airforce कुछ लेट कर रहा है। airforce का रिजल्ट काफ़ी लेट हो रहा है, लेकिन बच्चों जल्द ही airforce रिजल्ट डालेगी। पाँच या दस दिन में, पाँच या दस दिन में पक्का से आपका रिजल्ट आने वाला है। लास्ट फाइव दिन में आपका रिजल्ट आ ही जाएगा। मान लो रिजल्ट आने के बाद में फेज़ टू के एडमिट कार्ड डाले जाएंगे और एयरमैन सिलेक्शन सेंटर पर फेज़ टू की कार्रवाई शुरू कर दी जाएगी। इसलिए जीडी फेज़ टू का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट जीडी है, जैसा कि हमने पहले वीडियो में बताया था। तो आज हम जैसे हमने पिछले वीडियो में वादा किया था कि हम airforce की जीडी के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे, जीडी कैसे होती है, कैसे बोलना होता है, कैसे क्या होता है। ठीक है दोस्तों, हम जीडी के बारे में आज पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं आपको। जीडी में airforce के फेज़ टू के एडमिट कार्ड आने के बाद में उन सबको एयरमैन सिलेक्शन सेंटर्स को के पास बुलाया जाता है। उसके अंदर फिजिकल, एसआरटी ये सब हो गया पिछले वीडियो में, लेकिन जीडी के बारे में बताने जा रहे थे। जीडी में एक ऑफिसर सामने बैठा होता है, एक ऑफिसर सामने बैठा होता है, पंद्रह बच्चों की इस तरह हाफ सर्किल के पोजीशन में पंद्रह बच्चों को हाफ सर्किल की पोजीशन में बैठा दिया जाता है। सबसे पहले बारी बारी से सबको अपना इंट्रो देना होता है। सबको अपना नाम, पता, बारहवीं की परसेंटेज, कहाँ से आए हैं, ये सबको बारी बारी से देना होगा। ये जीडी का ही पार्ट है, ग्रुप डिस्कशन का ही पार्ट है, लेकिन इसे इंटरव्यू बोलते हैं। सब बारी बारी से अपना इंट्रो देंगे। इसके बाद में ऑफिसर एक पेज देगा जिसके अंदर एक पैराग्राफ लिखा होता है। पैराग्राफ इंग्लिश में लिखा होता है और इसे पाँच मिनट दी जाती है पढ़ने के लिए। पाँच मिनट पूरी एनालिसिस, कौन सा टॉपिक है, क्या इसका टाइटल है, क्या ये कहना चाहता है, क्या हम बोलेंगे, वो पाँच मिनट में आपको पूरा डिसाइड करना हो रहता है। पाँच मिनट के बाद में ऑफिसर जैसे ही जीडी ग्रुप डिस्कशन के लिए टाइम स्टार्ट करता है, उस प्रकार ग्रुप डिस्कशन स्टार्ट हो जाता है। एक एक बच्चा बोलना शुरू कर देता है। जीडी में आपको मौका बिल्कुल भी नहीं दिया जाएगा। आप ये सोचेंगे कि उसके बाद मेरा नंबर आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा। आपको बीच में उसके ख़त्म होते तुरंत फुर्ती से बोलना होगा। टाइटल अपने वहाँ पर टाइटल बताना नहीं है आपको, टाइटल क्या है, बस अपने दिमाग में रखना है इस टॉपिक का ये टाइटल है और उसको ओपिनियन के ज़रिए बताना है कि इसके क्या है। रट के बिल्कुल भी नहीं जाना है, पहले ही बता देता हूँ, रट के बिल्कुल भी नहीं जाना दोस्तों, क्योंकि रट के जैसे जाओगे किताब की लैंग्वेज वो अच्छे से जानते हैं, उन्हें पता है बच्चा क्या बना सकता है। अगर आप रट के जाएंगे तो आपको वो बीच में ही रोक देंगे। बच्चे रट के रटा हुआ नहीं बोलना है, यहाँ पे जो एनालिसिस है वो बोलना, रट के बिल्कुल भी नहीं जाना है। आपको प्रैक्टिस बिल्कुल करनी है बोलने की, ताकि आपकी जो सेम होती है वो दूर हो जाए। इसलिए आपको रट के बिल्कुल नहीं, लेकिन प्रैक्टिस हर चीज़ की करनी है, बारी बारी से प्रैक्टिस करते रहना चाहिए। जीडी में इस प्रकार बोलना होता है। इंट्रो <clears throat> इंट्रो भी काफ़ी अच्छा इफेक्ट करता है। जिस बच्चे का इंट्रो अच्छा जाता है उसका ग्रुप डिस्कशन ऑटोमेटिकली अच्छा हो जाता है। ठीक है, जो बच्चे का इंट्रो अच्छा जाता है, इंट्रो काफ़ी इफेक्ट करता है ऑफिसर को कि हाँ इस बच्चे में कुछ है, तो इसलिए इंट्रो को काफ़ी अच्छा बनाना है आपको। चाहे जब ग्रुप डिस्कशन स्टार्ट हो उसमें कम बोलना, लेकिन ग्रुप डिस्कशन स्टार्ट होने से पहले जो इंट्रो होगा उसको बिल्कुल एकदम धुआंधार तरीके से छा जाना है। मतलब वहाँ पे ऐसा बोलो कि सटीक और अच्छा, उसमें आप बीच बीच में जैसे अटक जाते हैं वो बिल्कुल नहीं करना, इंट्रो में तो बिल्कुल भी नहीं करना। बाद में ग्रुप डिस्कशन में चल जाएगा, लेकिन इंट्रो में बिल्कुल नहीं है। और ग्रुप डिस्कशन में ध्यान रखना, दो से तीन बार बिल्कुल बोलना, बीच बीच में जाकर दो से तीन बार बोलना, जब तक आपको ये नहीं लगे हाँ कि सफिशिएंट बोल गए। एक बात बिल्कुल भी ध्यान रखना, वहाँ पे दूसरे जब दूसरा व्यक्ति जब बोल रहा है, दूसरा स्टूडेंट बोल रहा है, तो फ्रेंड उसको बीच में नहीं रोकना है, इसका भी ऑफिसर पर गलत इफेक्ट जाता है। ठीक है दोस्तों, हम अपने नेक्स्ट वीडियो में एसआरटी की प्रैक्टिस सेट या उसके क्वेश्चन लाने वाले हैं, दस बीस जैसे कैसे होता है। आज तक काफ़ी देखा है मैंने एसआरटी में बच्चे काफ़ी फेल होते हैं, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं होता क्वेश्चन कैसे आता है, क्या एसआरटी होती क्या है। लेकिन हम एसआरटी के मॉडल पेपर करने वाले हैं। मॉडल पेपर में आपको ये पता चल जाएगा कैसे क्वेश्चन, जैसे क्वेश्चन वहाँ पे हैं वहीं के क्वेश्चन यहाँ पे उठा के आपको दिए जाएंगे। मॉडल पेपर में दस बीस जैसे वहाँ पे क्वेश्चन होते हैं तीस, वैसे यहाँ पे होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम उनके मॉडल पेपर करेंगे। ठीक है दोस्तों, वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।